Bloggers को कौन-कौन से टूल यूज करने चाहिए। अगर आप blogging में नए हैं या फिर blogging शुरू कर दिए हैं, आपको नहीं पता है कि कौन से टूल यूज करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे मार्केट में टूल है। अगर आप सबको यूज करोगे तो बहुत सारा टाइम वेस्ट होगा, लेकिन हम वही पिक्ड टूल यूज करेंगे जो हमें ज़रूरी है। तो मैं कौन से टूल यूज करता हूँ इस वीडियो में मैं आपको बेस्ट पिक करके बताऊंगा कि आपको कौन से टूल्स यूज करने हैं। इसके अलावा भी बहुत टूल है, लेकिन ये सब टूल यूज करके आप अपने blogging के काम को आसान कर सकते हो। और जितने भी मैं टूल्स बताऊंगा ना वो फ्री रहेंगे, तो नए bloggers को चिंता करने की कोई बात नहीं है कि मुझे पैसे इन्वेस्ट करने हैं, नहीं, ये सारे टूल्स फ्री हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। पहला जो टूल है वो गूगल सर्च कंसोल का, ये बहुत बेस्ट टूल है। अगर आप blogging कर रहे हैं या डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हैं, इससे बेस्ट कोई भी टूल नहीं है और ये बिल्कुल फ्री है। ये कोई भी ब्लॉग और वेबसाइट की कुंडली बता देता है। आप अपने ब्लॉग के परफॉर्मेंस के चेक कर सकते हो कि लाइक कितना रैंकिंग कर रहा है, कितने इंप्रेशन आ रहे हैं, कौन से पोजीशन पे मेरा रैंक कर रहा है और आपके साइट में कौन से एरर आ रहा है, कैसे अपने साइट का ट्रैफिक और रैंक इंप्रूव करना आप इस टूल की मदद से कर सकते हैं। बहुत लोग सिर्फ इसका इंप्रेशन और क्लिक देखने के लिए यूज करते हैं, लेकिन अगर आपको चाहिए पूरा फुल ट्यूटोरियल सर्च कंसोल पे कि कैसे इसके मदद से हम अच्छा कीवर्ड पिक करके अपने ब्लॉग का रैंकिंग और ट्रैफिक यूज करें, तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं इस पे एक पूरा ट्यूटोरियल ला दूंगा जिससे कि आप हेल्प लेके आप अपने रैंकिंग इंप्रूव कर सकते हैं। बहुत लोगों को ये टूल सही से यूज नहीं करने आता है, तो पूरा इस पे एक ट्यूटोरियल मैं बना दूंगा जिससे कि आप यूज करना सीख जाओगे और रैंकिंग भी करना सीख जाओगे। एचरेफ का नाम तो सब लोगों ने सुना होगा और इसके प्लान देख के तो नए bloggers का दिमाग ही खराब हो जाएगा, क्योंकि महीने का दस हजार रुपये लगते हैं, कोई भी नया इतना नहीं पे कर सकता है। लेकिन इसके फ्री टूल्स भी हैं जो कि काफ़ी हेल्पफुल हैं और मैं भी यूज करता हूँ इसका पेड और फ्री भी। तो फ्री भी काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है। बेशक आप इसका यूज कीवर्ड रिसर्च में बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, इसका यूज बैकलिंक चेक करने में यूज कर सकते हैं और नीश फाइंडिंग में या कीवर्ड फाइंडिंग में या अपने ब्लॉग के टॉपिक फाइंड करने में ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। बहुत लोगों को तो पता नहीं होगा कि आखिर ये फ्री टूल हम कैसे यूज करें, तो मैं बता देता हूँ। आपको एचरेफ के साइट पे चले जाना है और सबसे नीचे आओगे तो ये फ्री टूल्स का ऑप्शन आएगा। तो आपको क्या करना है, बैकलिंक चेकर, वेबसाइट, ये सारे में से देखो ये कीवर्ड रिसर्च वाला है। अगर आपको कीवर्ड रिसर्च यूज करना है तो यहाँ पे आप कीवर्ड रिसर्च यूज कर सकते हो। अब देखो कोई भी कंट्री डाल लो और कोई भी कीवर्ड यहाँ डालोगे ना तो उसका रिजल्ट्स आपको एकदम सही सही मिलेंगे यहाँ पे। तो ये आप यूज कर सकते हो अपने कीवर्ड रिसर्च के लिए। देखो सारे चीज़ यहाँ पे मिल रहे हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे टूल है जो कि आप चेक कर सकते हो। इसका वेब मास्टर टूल काफ़ी अच्छा है, मैं इसको भी बताऊंगा कि आपको कैसे यूज करना है। अगर आपको किसी साइट का बैकलिंक चेक करना है तो आप बैकलिंक चेकर भी यूज कर सकते हैं, जिससे कि आप किसी भी साइट का बैकलिंक चेक कर सकते हैं। जैसे नीच फाइंडिंग सीरीज में मैंने ये नीच एक बताया था, उसका बैकलिंक चेक करते हैं, देखते हैं कि ये क्या बताता है। तो इससे आप सारे लिंक चेक कर सकते हैं कि इनके बैकलिंक कहाँ कहाँ है, कितने बैकलिंक है, और आप इन सब पे साइट पे जाके बैकलिंक भी बना सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है। इसके साथ साथ और भी बहुत टूल है वो जो आप देख सकते हो, कीवर्ड रैंक चेक कर सकते हो, कीवर्ड डिफिकल्टी चेक सकते हो, वेबसाइट चेक कर सकते हो। तो ये सारे टूल आप यूज करके देख लेना, ये काफ़ी हेल्पफुल है। आप इसको अच्छे तरीके से यूज करो और अपने blogging जर्नी में आगे बढ़ो। तीसरा जो टूल है वो Semrush है। ये बहुत अच्छा टूल है seo के लिए। इसका फ्री देखो नहीं मिलता है, लेकिन कैसे यूज कर सकते हो आप, इसका ट्रायल लेके यूज कर सकते हो। मैंने नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाके आपको क्रेडिट कार्ड का डिटेल भरना है। इससे आपके पैसे कट नहीं होंगे, आपको फ्री में ट्रायल मिल जाएगा, जिससे कि आप सारे प्रीमियम यूज कर सकते हो। लेकिन ट्रायल के पहले अगर पसंद नहीं आए तो उसको कैंसिल कर दो, जिससे कि आपका पैसा नहीं कटेगा। और इसमें सारा चीज़ डन कर सकते हो, या तो अपने साइट को ऑडिट कर सकते हो, कीवर्ड रिसर्च कर सकते हो, नीच फाइंडिंग कर सकते हो, और साथ ही साथ बैकलिंक चेक कर सकते हो, बैकलिंक बना सकते हो। सारा काम इस टूल की मदद से कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो जाके चेक कर लो। गूगल ट्रेंड के बारे में तो सब लोग जानते हैं और ही और ये भी जानते हैं कि यहाँ से ट्रेंडिंग कीवर्ड लेते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि इससे कीवर्ड का वेरिफिकेशन करते हैं कि कौन से कीवर्ड पे हमें काम करना है और कौन से कीवर्ड पे नहीं करना है? ये मेथड आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। अगर आपको चाहिए तो इसके लिए भी कमेंट कर दो, मैं पूरा इस पे एक रिसर्च वीडियो ला दूंगा कि कौन से कीवर्ड पे हमें काम करना है, कौन से पे नहीं करना है। गूगल ट्रेंड के मदद से वो मैं बता दूंगा। और इस टूल का यूज आप कीवर्ड रिसर्च के लिए भी यूज कर सकते हो। टूल का मैं एक बेसिक ओवरव्यू दे देता हूँ। लेट सपोज फाइनेंस हम सर्च करते हैं तो देखते हैं कि इसमें क्या क्या सर्चेज हो रहे हैं। ठीक है, ये देखो यहाँ पे आप डेट वाइज भी सेलेक्ट करते हो, कितना टाइम फ्रेम में, यहाँ पे आप कंट्री भी सिलेक्ट कर सकते हो। लेट सपोज हम देखते हैं कि यूनाइटेड स्टेट में फाइनेंस के रिलेटेड क्या सर्च हो रहे हैं, तो इससे आपको कीवर्ड भी मिलते हैं। ठीक है, और कौन से कीवर्ड पे काम करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा अगले वीडियो में। इस पे पूरा ट्यूटोरियल लाऊंगा कि कैसे गूगल ट्रेंड का यूज करके आपको नीश फाइंडिंग करना है, कीवर्ड रिसर्च करना है, नए नए साइट्स निकालने हैं। तो ये काफ़ी हेल्पफुल और बहुत बेस्ट टूल है और बिल्कुल फ्री है, गूगल का टूल है जिस पे आप पूरा का पूरा भरोसा कर सकते हो। पांचवा जो टूल है कैनवा, इसके बारे में तो सब लोग जानते हैं। इसमें सारा ग्राफिक्स के आप काम कर सकते हैं। बिगिनर अगर आप blogging में है तो ये टूल आप सीख लो, इसके स्किल सीख लो कि कैसे आप इमेजेस बना सकते हो, कैसे आप ग्राफिक्स बना सकते हो।
इससे आप अपने ब्लॉग के लिए इमेजेस डाल सकते हो, बना सकते हो, आपको कहीं से कॉपी पेस्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है। इस टूल के मदद से आप पीडीएफ भी बना सकते हो, प्रेजेंटेशन वीडियो और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये भी कैनवा के ऊपर ये मैंने प्रेजेंटेशन बनाया है, तो ये भी आप देख के यूज कर सकते हो। इसके अलावा सारे जो थंबनेल मैं बनाता हूँ ये इसी के मदद से बनाता हूँ। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है और बिल्कुल फ्री है, आप ये फ्री वर्जन यूज करके सारी चीज़ें कर सकते हो। छठा टूल गूगल क्रोम का एक एक्सटेंशन है जिसका नाम है कीवर्ड एवरीवेयर। ये बहुत ही अच्छा टूल है अगर आप blogging कर रहे हो। इससे आप सर्प एनालिसिस कर सकते हो, मीन्स टॉप टेन में जो रिजल्ट है उनके डाटा क्या है, उनके डी ए पी ए क्या है, रेफरिंग डोमेन क्या है, जो कि काफ़ी हेल्प करता है नीच फाइंडिंग में। अगर नहीं आपको पता है तो आप नीच फाइंडिंग सीरीज देख सकते हो जिसमें मैंने बताया था कि कैसे इसको यूज करके आप डी ए पी ए चेक कर सकते हो। इसके साथ ही साथ आप साथ में गूगल ट्रेंड भी देख सकते हो, कीवर्ड का ट्रेंड भी देख सकते हो। इसके अलावा कीवर्ड के रिलेटेड कीवर्ड्स भी आप इसके मदद से देख सकते हो। ये बिल्कुल फ्री टूल्स हैं। कीवर्ड एवरीवेयर जब आप इंस्टॉल करोगे तो उनके साइट पे जाओगे तो वहाँ पे आपको ईमेल डालना पड़ता है ताकि आपको एपीआई की मिल जाए। इसी एपीआई की के मदद से ही आप इसको यूज कर सकते हो। इसके बाद ईमेल पे आपको एक ईमेल आता है कि कैसे आपको एपीआई एक्सेस करना है। उसके बाद उस एपीआई को इस टूल में डालोगे ना, सेटिंग्स में जाके आप अपना एपीआई की डाल के वैलिडेट करोगे तो आप इसको अच्छे तरीके से यूज कर सकते हो। मान लो मैंने कुछ भी टाइप किया, कुछ भी कीवर्ड टाइप किया, तो देखो इस हर साइट का डीएपीए आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है, और रेफरिंग डोमेन, ये सारे चीज़ आपको दिखाई देंगे, जिसके मदद से आप आइडिया लगा सकते हो कि कौन से साइट को हमें फाइंड करना है, कौन से कीवर्ड को हमें चूज करना है। इसके अलावा उस कीवर्ड का ट्रेंड भी यहाँ देख सकते हो और यहाँ पर रिलेटेड कीवर्ड्स और ट्रेंडिंग कीवर्ड्स भी इसके मदद से देख सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है अगर आप नीच फाइंडिंग करते हैं, नीच रिसर्च करते हैं, टॉपिक फाइंड करते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा टूल है। मैं सबको सजेस्ट करूंगा कि ये यूज करो, मैं भी यूज करता हूं, ये काफ़ी अच्छा टूल है। सातवां जो टूल है सिमिलर वेब। बहुत लोग बोलेंगे कि मैं तो जानता हूं कि इससे ट्रैफिक का पता लगाते हैं, लेकिन क्या इससे कंपटीटर एनालिसिस कर सकते हो, टॉप कीवर्ड्स फाइंड कर सकते हो, ट्रैफिक डिटेल्स भी ले सकते हो, ट्रैफिक सोर्स का भी पता लगा सकते हो। तो नीचे वाले दो तो सबको पता है कि हाँ इससे ये कर सकते हैं, लेकिन इससे कंपटीटर एनालिसिस बहुत ज़बरदस्त होता है। कंपटीटर्स के कीवर्ड आप अच्छे तरीके से फाइंड कर सकते हो। एक मैं सीरीज शुरू करने वाला हूँ कंपटीटर एनालिसिस का, कीवर्ड रिसर्च का, सब में मैं बताऊंगा कि ये कैसे करना है और उसमें इस पे भी ट्यूटोरियल आएगा सिमिलर वेब पे, तो आप अच्छे तरीके से यूज कर सकते हो। मैं एक एग्जांपल के साथ आपको समझा दे रहा हूँ। जैसे देख लो मैंने सिमिलर वेब में एक साइट डाला है बैकलिंक को, इस पे कितना ट्रैफिक है लोग यहीं देख के छोड़ देते हैं और मैक्स टू मैक्स ये देखते हैं कि कहाँ कहाँ से ट्रैफिक है, लेकिन आप इसका पूरा डाटा देख सकते हो। देखो ये कहाँ कहाँ से ट्रैफिक है, उसके बाद आप देखोगे टॉप कौन से कीवर्ड पे ये रैंक कर रहा है। ये बैकलिंकों में तो आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि ये छोटे-छोटे कीवर्ड्स हैं, लेकिन अगर आप कोई माइक्रो नीश साइट यहाँ डालोगे ना तो उसका पूरा चिट्ठा निकल जाएगा कि भाई ये कितना मस्त कीवर्ड रिजल्ट बता रहा है। और इन कीवर्ड्स पे आप काम करोगे ना तो बहुत जल्दी आपको ट्रैफिक मिलेगा। तो इसके ऊपर भी मैं कंप्लीट ट्यूटोरियल लाऊंगा जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। आठवां जो टूल है वो ग्रामरली है, जिसको सबको यूज करना चाहिए, खास करके जो blogging में नए हैं, जिनका इंग्लिश कमज़ोर है उसको तो यूज करना ही करना चाहिए, क्योंकि ये स्पेलिंग और ग्रामर को करेक्ट करता है और राइटिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर मैं सोशल मीडिया पे पोस्ट डालता हूँ तो कहीं-कहीं गलत हो जाता है, तो ये एक अच्छा इमेज नहीं बनता है। तो लेकिन ग्रामरली आप यूज करोगे तो वो करेक्ट कर देता है। मुझे ईमेल से बार-बार ईमेल भेजना होता है बैकलिंक के लिए, किसी से बात करने के लिए, तो उसमें अगर आप सही इंग्लिश भेजोगे तभी वो कन्वर्ट होने का चांस रहता है। तो ये टूल काफ़ी अच्छा है और काफ़ी हेल्पफुल है। इसका आप क्रोम एक्सटेंशन भी यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे बहुत क्रोम एक्सटेंशन के बारे में बात कर रहा हूँ, तो अगर आपको वीडियो चाहिए कि कौन-कौन से परफेक्ट क्रोम एक्सटेंशन है तो वो भी कमेंट करके बताओ। मैं 10 से 15 क्रोम एक्सटेंशन का पूरा वीडियो बना दूंगा, जो कि मैं पर्सनली यूज करता हूं, जो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। देखो टूल्स और एक्सटेंशन से क्या होता है, अगर युद्ध के मैदान में आप खाली हाथ जाओगे तो क्या फ़ायदा है, अगर गन वगैरह लेके जाओगे तो आपका स्किल और शार्प होगा और आप बहुत जल्दी आगे बढ़ सकते हो। तो यही टूल्स और एक्सटेंशन का काम होता है। तो अगर आपको और टूल्स और एक्सटेंशन चाहिए तो नीचे कमेंट करके बता दो, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। ग्रामरली का यूज देखो बहुत लोग को तो आता ही है, लेकिन नहीं आता है वो मैं दिखा रहा हूँ। जैसे इसमें कोई भी आप आर्टिकल पेस्ट करोगे या लिखोगे तो आपको बता देगा कि कहाँ कहाँ एरर है, कैसे इसको सही करना है, वो आप सही कर सकते हो वन बाई वन। तो इससे ये होगा कि काफ़ी हेल्प मिलेगा। इसका एक्सटेंशन भी आता है, देखो मैंने यहाँ पे यूज किया है और ये बिल्कुल फ्री है। आप जाके फ्री अकाउंट बना लो, सारे आपको एरर सॉल्व हो जाएंगे। आप wordpress के डैशबोर्ड में लिखोगे वहाँ भी आपको ये दिखने लगेगा। तो ग्रामरली काफ़ी हेल्पफुल एक्सटेंशन और टूल है जिसका यूज आपको आज से ही कर देना चाहिए। इससे आपको खुद इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको कौन सा टूल अच्छा लगा। अगर आपके नज़र में कोई और भी अच्छा टूल है वो भी नीचे कमेंट करके बता सकते हो, और किस किस चीज़ पे ट्यूटोरियल चाहिए वो भी कमेंट करके बताओ। और अगर आपके पास कोई भी feedback और सजेशन है तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। Thank you so much.